जय हिंद दोस्तों। नाउ हाल ही में क्या है कि USA ने कंसर्न जता है india की पार्टिसिपेशन को लेकर Vostok 2022 मिलिट्री exercise में, क्योंकि USA का कहना है कि india china के साथ और Russia के साथ मिलिट्री exercise क्यों करने जा रहा है, जबकि china india के लिए थ्रेट है और Russia ऑलरेडी आक्रमण करके बैठा है Ukraine के ऊपर। ऐसे में जब यूक्रेनियन को वो मार रहा है, उसके साथ में मिलिट्री exercise करना कहाँ की अच्छी बात है। और मिलिट्री exercise होनी है, ये व्लादिवोस्टोक के आसपास तो होगी होगी, लेकिन जापान सी में होगी और जापान को बहुत ज़्यादा थ्रेट है इस बात को लेकर कि india, china और Russia सब साथ में आ जाएंगे उसके सागर में। लेकिन क्या है कि india की जो नेवी है वो पार्टिसिपेशन नहीं करेगी, इसीलिए क्योंकि जापान क्वाड का मेंबर है और india क्वाड का एक प्रमुख मेंबर होने के नाते वो जापान को थ्रेटन फील नहीं करा सकता, इसलिए india की नेवी तो पार्टिसिपेट नहीं करने वाली। रही बात व्लादिवोस्टोक की, तो ये वही जगह है जिसको लेकर china और Russia का डिस्प्यूट है। इसको एक बार चाइनीज टीचर ने पढ़ा दिया था कि ये china का पार्ट है, उसके बाद में Russia ने बहुत हैवी धमकी दी थी, तब से शांत है china, इस बात इस बारे में कोई बात ही नहीं करता है। लेकिन USA का कंसर्न इस बात को लेकर नहीं है व्लादिवोस्टोक वगैरह को लेकर, उसका कंसर्न इस बात को लेकर है कि india क्वाड का मेंबर है और क्वाड को हमेशा क्रिटिसाइज करता है Russia, जबकि Russia के लिए तो क्वाड बनाया गया ही नहीं है, क्वाड तो china के लिए बनाया गया है। लेकिन वो इंडो पैसिफिक की और क्वाड की जो मेंटालिटी है इंडो पैसिफिक को सुरक्षित रखने की, या क्वाड, जो क्वाड की मेंटालिटी है china को काउंटर करने की, इस मामले में हमेशा डिफेंड करता है china को Russia, और हमेशा क्वाड को क्रिटिसाइज करता है, कहता है कि ये तो china को दबाव बनाने के लिए या फिर अमेरिका का इसमें जो है प्रभुत्व है इसको लेकर ये बनाया गया है, जबकि india इसका प्रमुख मेंबर है। और जो शिंजो आबे जिनकी डेथ हो गई अभी, उन लोगों का ये माइंडसेट था कि ये क्वाड बनाया जाए इस वजह से इंडो पैसिफिक को सुरक्षित रखने के लिए। लेकिन कभी भी Russia सपोर्ट नहीं करता है क्वाड को, ना इंडो पैसिफिक की आइडियोलॉजी को जो सुरक्षित रखने की है। वो कहता है कि इंडो पैसिफिक जैसी कुछ चीज़ नहीं है, आप लोगों की मनगढ़ंत बातें हैं। ऐसे में USA का कंसर्न है कि फिर india क्यों पार्टिसिपेट कर रहा है Russia के साथ में, जब वो ना तो क्वाड की मेंटालिटी को मानता है, ना इंडो पैसिफिक की बात को मानता है। ऐसे में वो हमेशा china का ही सपोर्ट करता है, china के ही भले के बारे में बात करता है, जबकि जब क्वाड बनाया नहीं गया Russia के लिए तो फिर क्यों वो क्वाड को क्रिटिसाइज करता है। india का फायदा है क्वाड की वजह से, तो क्वाड को क्यों नहीं सपोर्ट करता है और china को भी शामिल कर रहा है इस मिलिट्री exercise में, इसलिए india को इसमें पार्टिसिपेट नहीं करनी चाहिए थी। और वैसे भी जो मिलिट्री exercise होने वाली है ये जापान के आसपास होने वाली है, तो फिर जापान तो क्वाड का मेंबर है और ऑलरेडी Russia ने अटैक कर रखा है Ukraine पर, तो ये बिल्कुल ठीक नहीं है। और रही बात china की, तो china सबसे बड़ा थ्रेट है india का, उसके साथ में india कैसे पार्टिसिपेट कर सकता है किसी मिलिट्री exercise में। इसमें अराउंड पचास हज़ार ट्रूप्स इसमें शामिल होंगे और पाँच हज़ार से ज़्यादा प्रकार के एम्यूनेशन यूज किए जाएंगे। पर्टिकुलर 140 एयरक्राफ्ट और 60 कम्बोट शिप्स और गन बोट्स वगैरह भी इसमें रहेंगे। तो काफ़ी हैवी मिलिट्री exercise होने वाली है। इसमें Laos, India, China, Mongolia, Syria ये सब शामिल होंगे और सेवरल एक सोवियत नेशन के देश हैं वो भी इसमें शामिल होंगे। USA का कंसर्न इस मामले में काफ़ी सही है कि कभी भी Russia जो है क्वाड को सपोर्ट नहीं करता, हमेशा क्रिटिसाइज करता है, जबकि Russia को क्लियरली ये बात पता है कि ये इंडो पैसिफिक के लिए बनाया गया है, china का एग्रेसिव एक्शन है या कहें कि जो अतिक्रमणकारी नीति है उसके खिलाफ बनाया गया है क्वाड को, उसके बावजूद Russia इसका विरोध करता है, जबकि Russia को ये बात अच्छे से पता है कि क्वाड से india को ज़्यादा फायदा है। तो इस मामले में थोड़ा USA यहाँ पे सही लग रहा है। लेकिन रही बात कि india को मिलिट्री exercise करनी चाहिए Russia के साथ या नहीं करनी चाहिए, तो देखो जब कभी USA india के साथ में नहीं था तब Russia ने india का सपोर्ट किया था। और भारत को जो नेबरिंग कंट्री है, टेररिज्म स्पॉन्सर कंट्री, उसको सपोर्ट कौन करता है? बार बार USA ही करता है। अभी भी 30 मिलियन रुपए का एड देने का घोषणा किया है, और जब उसको पता है कि ये टेररिस्ट स्पॉन्सर कंट्री है, एफ ए टी एफ की ग्रे लिस्ट में है, उसके बावजूद आप इतना ज़्यादा सपोर्ट करते हो। जब कभी india से और उसका वार होता है तो हमेशा USA उसका सपोर्ट लेता है। तो ऐसे में india को क्या चाहिए कि नहीं USA के ऊपर पूरा डिपेंड करके और Russia से हम बिल्कुल रिश्ता दूर कर लें। और रही बात Russia को आइसोलेट करने की, इसीलिए वो इतना बोल रहा है। तो देखो Russia को आइसोलेट करने के लिए यूरोपीय यूनियन ने, यूरोप ने और सेवरल अदर कंट्रीज़ ने, जैसे जापान वगैरह ने और USA ने पूरी कोशिश कर ली है। लेकिन अब india कैसे सपोर्ट करना छोड़ दे, क्योंकि india का वर्ल्ड फ्रेंड भी है और इसलिए india कभी भी उसको आइसोलेट होने के लिए नहीं छोड़ देगा। india सपोर्ट इस मामले में कर रहा है कि उसको आइसोलेट नहीं होने दे रहा है, बाकी india ये नहीं कह रहा है कि आप किसी के ऊपर आक्रमण कर दो। और रही बात युद्ध अभ्यास करने की, तो जो ये वज्र प्रहार नाम का युद्ध अभ्यास अमेरिका के साथ में होता है, तो india ने कभी भी नहीं बंद किया। बारहवां वज्र प्रहार राउंड भी अभी पिछले साल ही हुआ है और इससे ये क्लियर होता है कि जब USA बहुत जगह पे बॉम्बिंग करता रहता था, जैसे अफगानिस्तान हो गया या और बहुत वेरियस जगहों पे इसने बॉम्बिंग की है, तो india ने तब तो नहीं बंद कर दिया था इसके साथ में मिलिट्री exercise, india बंद कर सकता था ना।